जहाँ तक बिहार का संदर्भ है, मैं कुछ लिख के लाया हूँ जो दो दिनों से मीडिया में चल रहा है कि गठबंधन बनने के पश्चात जेडीयू और आरजेडी के बीच जिस प्रकार की गतिविधियाँ बिहार में हुई है, उससे आपको मैं अवगत कराता हूँ। आप देख सकते हैं कि 10 अगस्त को, क्योंकि आप सब जर्नलिस्ट मौजूद हैं, आपके ही साथी और हमारे जानकार जर्नलिस्ट गोकुल यादव जो प्रभात खबर के थे, किस प्रकार से उन्हें जमुई में गोली मार करके उनकी हत्या कर दी गई। 11 अगस्त को ठीक उसी प्रकार एक और पत्रकार की गोपालगंज में हत्या कर दी गई और 11 ही अगस्त को बेतिया के रुदल प्रसाद बर्नवाल जी, जो कि एक पुजारी थे राम जानकी मंदिर के, किस प्रकार से गला काट करके, गला रेत करके उन्हें मार दिया गया और उनका जो कटा हुआ गला था वो कहीं और मिला। 11 अगस्त को किस प्रकार पटना टोयोटा कार शोरूम में एक बहुत बड़ी लूट की खबर हुई, यह भी आप जानते हैं। और 11 ही अगस्त को किस प्रकार छपरा में जहरीली शराब के सेवन के कारण छह लोग मृत्यु को प्राप्त हुए। छपरा में इससे पहले तेरह लोगों की मृत्यु हुई थी, या यूँ कह लीजिए जहरीली शराब के कारण तेरह लोगों की हत्या हुई थी। और आदरणीय नीतीश कुमार जी के खुद गृह क्षेत्र नालंदा में दस लोगों की मौत हुई थी। जिलावार आप देख सकते हैं, मैं बहुत जल्दी में जिस प्रकार से बहुत, मैं कहूँगा अव्यवस्था फैल रही है बिहार में, उसका एक संस्मरण आपके सामने रखूँगा। जिला पश्चिम चंपारण में बारह वर्षीय किशोरी से सामूहिक दुष्कर्म होता है। मुजफ्फरपुर में व्यवसायी नलिन रंजन के घर दिन दहाड़े घुस लुटेरे 40 लाख रुपए की संपत्ति लूट लेते हैं। नरकटियागंज में नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म होता है। जमुई में प्रभात खबर के गोकुल यादव जी के विषय में मैंने आपको बताया। नदवा में किस प्रकार पटना के बाकरगंज निवासी निशांत कुमार वर्मा का नदवा स्थित आभूषण दुकान पर शटर उखाड़ करके 6 लाख की चोरी की जाती है, यह भी टीवी और पत्रकारिता के माध्यम से हमें खबर मिला है। बाढ़ जिला में बाढ़ थाना क्षेत्र के एलआईसी मोड़ के पास मुहर्रम जुलूस के दौरान जिस प्रकार दो समुदायों में लड़ाई होती है, यह भी हमने देखा कि वहां पुलिस नदारत थी। ठीक उसी प्रकार पटना सिटी में घर के गेट पर खड़ी शिक्षिका के गले पे बाइक सवार तीन झपट्टा मार करके सोने के चेन को लूट लेते हैं, यह भी सीसीटीवी फुटेज के माध्यम से हमने देखा। पटना सिटी में एक महिला की हत्या की, की जाती है और आरोपी के घर से चार पिस्तौल बरामद होते हैं। ठीक उसी प्रकार पटना में मैंने अभी कहा कि गार्ड की हत्या करके किस प्रकार टोयोटा के शोरूम पे लूट होती है। और मुजफ्फरपुर में ओराई चौक पर दो तिरंगे को लेकर आप सब ने देखा, अभी तिरंगे के विषय में माननीय अरुण जी ने हमें अवगत कराया, मगर तिरंगे झंडे को लेकर भी बिहार में किस प्रकार की राजनीति हो रही है, झंडे में भी परिवर्तन किया जा रहा है और वहां भी तुष्टिकरण की राजनीति हो रही है, यह भी हम सब ने देखा है।
इसके बाद यह कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी कि द जंगल राज रिटर्न्स। जिस जंगल राज के विषय में आप सबने भारतवर्ष को समय-समय पर अवगत कराया था और किस प्रकार से जब भारतीय जनता पार्टी अपने शासनकाल में रही तो गृह विभाग भी हमारे पास नहीं था, एक्साइज डिपार्टमेंट भी हमारे पास नहीं था, ये विभाग भी हमारे पास नहीं होने के बावजूद हमारे दबाव के कारण जिस प्रकार से एक माहौल बिहार में रहता था कि हत्या, लूट, डकैती इसके ऊपर अंकुश रहती थी, आज बिहार में जंगल राज रिटर्न्स है। और एक वीडियो आज सोशल मीडिया में घर-घर तक पहुंच रहा है। कई मंत्रियों ने इसे ट्वीट किया है, कई जनता ने भी ट्वीट किया है। बिहार के तेजस्वी यादव जी का एक साक्षात्कार है, उसका वीडियो है, जिसमें उनसे 10 लाख नौकरी के विषय में 2020 में उन्होंने कहा था कि हम आएंगे तो 10 लाख नौकरी देंगे। जब उनसे 2-3 दिन पहले पूछा गया कि अब तो आप आ गए हैं तो 10 लाख नौकरी का क्या होगा, तो वो कहते हुए नजर आते हैं कि देखिए अभी तो हम मुख्यमंत्री नहीं बने, हमने कहा था कि हम मुख्यमंत्री बनेंगे तब नौकरी देंगे। बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि ये जो मैं की कहानी है, मैं बनूंगा तभी होगा, हमसे कुछ नहीं होगा, ये हमको छोड़ करके मैं पे चले गए हैं। इसी परिवारवाद के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी सतत लड़ती रही है और आगे भी लड़ती रहेगी। मुझे लगता है इस वीडियो के सत्यता के विषय में क्या अभिप्राय उप मुख्यमंत्री और परिवार का इसमें था, इस विषय में एक Press Conference करके तेजस्वी जी को बताना चाहिए कि आखिरकार हम बड़ा है या मैं बड़ा है। तो जंगल राज रिटर्न्स के बाद अब हम अरविंद केजरीवाल जी के झूठे वादे और ये जो फ्रीबीज की कहानी अरविंद केजरीवाल जी कहते रहते हैं उसके विषय में बताना आवश्यक है। बंधुगण, अरविंद केजरीवाल जी का एक ही मत है, एक ही उद्देश्य है, कैसे भी करके आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल जी की प्राधान्यता स्थापित हो देश में, उनके एम्बिशंस फुलफिल हो, उनकी महत्वाकांक्षा आगे बढ़े। इसलिए झूठ दिन पर दिन किस प्रकार से वो परोस रहे हैं ये हम देख रहे हैं। ये कल फ्रीबीज क्या है, वेलफेयर स्कीम क्या है, इसको लेकर लड़ाई हुई। फ्रीबीज क्या है और वेलफेयर स्कीम क्या है, बेनिफिट क्या है। देखिए, बेनिफिट का अर्थ होता है कि एक टारगेटेड ग्रुप को, एक टारगेट ग्रुप है जो इकोनॉमिकली आर्थिक दृष्टिकोण से कमजोर है, उसको सबल कैसे बनाया जाए, उसको आत्मनिर्भर कैसे बनाया जाए, उसके अपने पांव पर वो ग्रुप जो है वो खड़ा हो सके, एक टारगेट ग्रुप के लिए काम करना, उसके लिए गवर्नेंस करना, उसके लिए विषय भेजना, ये बेनिफिट है, ये वेलफेयर स्कीम है। मगर जो फ्रीबीज होता है वो गरीब के नहीं होता है, वो सबके लिए होता है। और जो मुख्य उद्देश्य होता है वेलफेयर स्कीम का, वो क्या होता है, बेनिफिट का क्या होता है कि किस प्रकार से सस्टेनेबल बेनिफिट दे करके इकोनॉमिकल रूप से एक वर्ग को सस्टेनेबल लाइफ अर्थात आत्मनिर्भर जीवन बनाने के लिए उसे अपने पांव पे खड़ा करना। जैसे गरीब कल्याण योजना, 80 करोड़ जनता जो पेंडेमिक के समय, कोविड के समय एक ऐसी परिस्थिति में थी कि यदि नरेंद्र मोदी जी की सरकार उन्हें टारगेट करके उनके लिए राशन नहीं भेजते तो आज उनकी परिस्थिति किस प्रकार की होती, वो अचिंतनीय हो जाती। ये होता है टारगेटेड डिलीवरी। और सबके लिए समान रूप से अपने बेनिफिट के लिए, मतलब मुझे राजसत्ता मिल जाए, इस उद्देश्य से किया हुआ कार्य फ्रीबी कहलाता है, ये मुफ्तखोरी कहलाता है। आप देखिए फ्रीबीज को आप अगर डिफाइन करिएगा, परिभाषित करिएगा, उसका अर्थ निकलेगा नो लॉन्ग टर्म बेनिफिट। किसी भी वर्ग के लिए, किसी भी समूह के लिए, देश के लिए कोई लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं है, शॉर्ट टर्म बेनिफिट है। किसका है? एक व्यक्ति का या एक पार्टी का। केजरीवाल जी नेता कैसे बन जाए, शॉर्ट टर्म बेनिफिट। आम आदमी पार्टी सत्ता में कैसे आ जाए, शॉर्ट टर्म बेनिफिट। तो जिसको अंग्रेजी में कहते हैं bait, B A I T, bait, जिसको कहा जाता है दाना डाल करके मछली पकड़ने की कोशिश।